Welcome to all of you learn with me. स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel learn with me में। दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और आपने अभी तक हमारे चैनल को SUBSCRIBE नहीं किया है तो प्लीज़ इसे SUBSCRIBE कर लीजिएगा और अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो इसे लाइक कीजिएगा और मैक्सिमम शेयर कीजिएगा। आज हम क्या करेंगे, आज हम अपना rectangular वाले का आखिरी पार्ट को कंप्लीट कर लेंगे, ठीक है। वो क्या रहेगा हमारा, वो रहेगा इनसाइड और AUTSIDE वाला मिक्सचर, ठीक है। अभी तक हमने क्या क्या पढ़ा था, सबसे पहले हमने पढ़ा था INSIDE वाला, उसके बाद पढ़ा था हमने AUTSIDE का, ठीक है। ये केंद्र की ओर देख लिया था, ये केंद्र के बाहर की ओर। अब हम क्या देखेंगे, आज हम देखेंगे इसमें कुछ व्यक्ति केंद्र की ओर देख रहे हैं और कुछ व्यक्ति केंद्र के बाहर की ओर देख रहे हैं, ठीक है। आज हम दो, इन दोनों का मिक्सचर वाले क्वेश्चन को आज हम कंप्लीट कर लेंगे, ठीक है। तो चलिए बढ़ते हैं हम अपने क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन ये रहा हिंदी भी, आप इसका स्क्रीनशॉट लेके रख सकते हैं, ठीक है, ताकि आप लोग को आगे कोई दिक्कत ना हो। अब चलते हैं हम अपने इंग्लिश के क्वेश्चन की तरफ। इंग्लिश पे ये रहा, तो क्वेश्चन को पढ़ना स्टार्ट करते हैं, ठीक है। क्या लिखा हुआ है, eight person I J K L S T U V, ठीक है। आठ व्यक्ति हैं, are sitting in a rectangular table, ठीक है। वो कहाँ बैठे हुए हैं, वो बैठे हुए हैं एक रेक्टेंगल में, ठीक है। Rectangular टेबल है, वहाँ पे बैठे हुए हैं। In which four of them are sitting at corner. अब इसने बोल दिया चार व्यक्ति कहाँ बैठे हैं, किनारे पे बैठे हैं, ठीक है। और क्या बोल रहा है, and they are facing outside, और ये चारों कहाँ देख रहे हैं, बाहर की ओर देख रहे हैं, ठीक है। ये चारों कहाँ देख रहे हैं, बाहर की ओर। और क्या बोल रहा है आगे, and four of them are sitting at middle side, ठीक है। चार व्यक्ति कहाँ बैठे हैं, ये मिडिल साइड पे, ठीक है। And they are facing inside, और ये चारों किधर देख रहे हैं, INSIDE, ठीक है। पता चल गया, चार व्यक्ति कॉर्नर वाले AUTSIDE है, चार व्यक्ति मिडिल वाले INSIDE है, ठीक है। यहाँ तक का तो सिर्फ नॉर्मल क्या था, हमको सिर्फ इसका बेस बता दिया इसने, ठीक है, कि rectangular टेबल में कॉर्नर वाले बाहर है, मिडिल वाले अंदर पे। अब क्वेश्चन स्टार्ट होता है इधर से, ठीक है। क्या लिखा हुआ है, T is neighbour of a vowel. अब यहाँ पे इसने बोल दिया कि टी नेबर है किसका, एक वॉवेल का। अब मैं क्वेश्चन में देख रही हूँ I J K L S T U V, ठीक है। इसमें वॉवेल कौन कौन से, आई और यू. आई और यू में से बोल रहा है कि टी नेबर है एक वॉवेल का, मतलब या तो यू का नेबर होगा या तो आई का नेबर होगा, पर दोनों का नेबर नहीं होगा, ठीक है। अगर ये लिखा रहता कि T is neighbour of neighbour of vowels, तब हम समझ जाते कि टी के आजू बाजू दोनों क्या आएंगे, कोई वॉवेल ही आएगा, मतलब कोई स्वर ही आएगा, ठीक है। पर इसने क्या बोल दिया, T is neighbour of a vowel, किसी एक वॉवेल का ये क्या है, किसी एक स्वर का ये नेबर है, ठीक है। मतलब टी के आजू बाजू पे कोई एक ही जगह पे क्या आएगा, कोई एक स्वर आएगा, मतलब टी नेबर हो जाएगा किसका, या तो आई का या फिर यू का, ठीक है। हमने क्या किया, ऑब्लिक का निशान लगा दिया, ठीक है। हमने क्या किया, एक ऑब्लिक का निशान ऐसे लगा दिया, टी या यू, ठीक है। अब क्या बोल रहा है आगे, V sits fourth right of J. V कहाँ बैठा हुआ है, फोर्थ राइट पे है, किसके राइट, फोर्थ राइट पे, जे के, ठीक है। और क्या बोल रहा है, who is not opposite to S, ठीक है। देखो अब यहाँ पे आ गया फिर वही बात, वी आया, जे आया, फिर हु आया। तो ये हु किसके लिए यूज़ हो रहा है, जे के लिए, ठीक है। तो हम इसे नोट कर लेंगे, जो भी आगे इन्फॉर्मेशन दी हुई है वो जे के अकॉर्डिंग दी हुई है, ठीक है। क्या बोल रहा है, who is not opposite to S, ठीक है, जो क्या है एस के अपोजिट नहीं है। हमने अपोजिट का निशान बना लिया और नहीं है करके एस लिख दिया, ठीक है। अब आगे क्या इन्फॉर्मेशन दी हुई है, K sits third left of L. K क्या है, एल के बाएं तीसरे बैठा है, हमने लिख लिया, ठीक है। अब क्या बोल रहा है, who is neighbour of consonants. देखो अब के बोल दिया, फिर एल बोल दिया, फिर हु, तो हु किसके लिए यूज़ होगा, अब एल के लिए यूज़ होगा, ठीक है। तो हम लिख लेंगे इस इन्फॉर्मेशन। तो क्या दिया हुआ information, L is neighbour of consonant, मतलब देखो अब क्या बोला इसने, एल नेबर है कॉन्सोनेंट्स का, ठीक है, मतलब व्यंजनों का ये क्या है नेबर, मतलब इस तरफ भी कोई एक कॉन्सोनेंट आएगा, इस तरफ भी कोई एक कॉन्सोनेंट आएगा, ठीक है। एल नेबर नहीं आएगा किसी वॉवेल का, ठीक है। तो हम लिख लेते हैं एल नेबर है किसका, कॉन्सोनेंट का, ठीक है। सी ओ एन लिख लिया मैंने, मतलब एल नेबर आएगा कॉन्सोनेंट का, ठीक है। अब क्या बोल रहा है, देखो नेबर ऑफ के, ठीक है, नेबर्स ऑफ के मतलब के के जो पड़ोसी हैं, आजू बाजू में जो भी बैठे हुए हैं, वो क्या बोल रहा है, आर नॉट फेसिंग इनसाइड। अब देखो के की यहाँ पे अगर मैं ले लूँ के, ठीक है, के के, तो ये क्या बोल रहा है कि के के जो पड़ोसी लोग हैं वो क्या है अंदर की ओर नहीं देखना चाहिए, मतलब यहाँ अगर के ले लेती हूँ यहाँ पे तो ये तो अंदर की ओर देख जाएंगे, ये भी अंदर की ओर, तो ऐसा नहीं होना चाहिए। मतलब के को किधर बैठाना पड़ेगा मेरे को, के को मेरे को इन साइड पे बैठाना पड़ेगा, ठीक है। के को अगर मैं यहाँ पे बैठा दूंगी तो आजू बाजू वाले अंदर की ओर देखेंगे क्या, नहीं, ये कहाँ देख रहे हैं, बाहर की ओर, मतलब के का फेस किधर आ गया, इन साइड, ठीक है। इसकी बोलने की लैंग्वेज समझ में आई, neighbours of K are not facing inside, ठीक है। तो अब के के नेबर कहाँ देख रहे हैं, बाहर की ओर, मतलब के कहाँ बैठेगा, अंदर की ओर। ये क्या हो गया हमारा, फिक्स हो चुका है, ठीक है। के अंदर की ओर है, ये क्या है हमारा, फिक्स हो चुका है। अब क्या बोल रहा है, V sits third right of L. अब हम लिख लेंगे इसे, वी कहाँ है, दाएं तीसरे बैठा है एल के, ठीक है, ये लिख लिया हमने। अब क्या बोल रहा है आगे, अब क्या बोल रहा है आगे, I sits diagonally opposite to S. फिर वही बात हो गई, आई कहाँ है, डायगोनली अपोजिट है किसके, एस के, ठीक है, या तो ऐसे या तो ऐसे, ठीक है। आई कहाँ जाएगा, आई डायगोनली अपोजिट आ जाएगा एस के, तो हम लिख लेते हैं आई जो है अपोजिट है एस की, वो भी कैसे, डायगनली, ठीक है। डी आई ए लिख लिया मैंने, या फिर आप सिर्फ डी भी लिख सकते हैं, ठीक है। ऐसा हम इन्फॉर्मेशन को नोट करके रख लिए। अब कहाँ से स्टार्ट करूँगी, देखो अगर मैंने ले लिया के यहाँ पे, ठीक है, के से रिलेटेड कोई इन्फॉर्मेशन दिख रही है, एक इन्फॉर्मेशन दिख रही है ये वाली, है ना। एल के थर्ड लेफ्ट पे के है, तो एक दो तीन एल इधर आ गया, एक दो तीन एल इधर आ गया, ठीक है। अब हमें लेना है एल के थर्ड लेफ्ट पे। अगर मैं एल ये वाला ले लूँ तो ये तो राइट साइड हो जाएगा, तो एल यहाँ पे आएगा क्या, नहीं, एल यहाँ पे नहीं आ सकता क्योंकि एल के थर्ड राइट पे क्या आ जाएगा, तो एल कहाँ पे फिक्स हो जाएगा, यहाँ पे, ठीक है। एल के थर्ड राइट पे लेना है, मतलब सॉरी एल के थर्ड लेफ्ट पे लेना है, मतलब ये वाला साइड क्या आ गया इसका लेफ्ट साइड, तो एल के एक दो और तीसरे लेफ्ट पे कौन आ गया, के, मतलब एल यहाँ पे बिल्कुल फिक्स हो जाएगा, ठीक है। इतनी बातें समझ में आई। अब क्या बोल रहा है, ये हो गया। अब एल और के से इंफॉर्मेशन कुछ, के की इंफॉर्मेशन बिल्कुल भी नहीं दी है। अब मैं एल की इंफॉर्मेशन देख सकती हूँ, ये वाली, है ना, एल की इंफॉर्मेशन है, एल के थर्ड राइट पे वी है, मतलब एल का एल यहाँ पे है, फेस बाहर की ओर है, तो ये राइट साइड आ जाएगा, तो ये पहला राइट, ये दूसरा राइट और तीसरे राइट पे कौन है, वी है, तो हमने वी को भी क्या किया, फिक्स कर लिया, ठीक है। वी भी हमारा क्या हो गया, फिक्स हो गया, तो हम ये तीनों को फिक्स कर लेते हैं। अब क्या बचा, देखो अब एल के और वी से रिलेटेड कुछ इन्फॉर्मेशन, ठीक है, कुछ दिख रहा है क्या, एल के वी से, एल नेबर है कॉन्सोनेंट का, अब कॉन्सोनेंट तो कुछ भी आ सकता है, हमें पता है क्या, नहीं, ठीक है। तो अब हम क्या करेंगे, और कोई सा इन्फॉर्मेशन देखते हैं। वी से रिलेटेड एक इन्फॉर्मेशन यहाँ पे ये वाली दी हुई है, क्या दिया हुआ है, जे के फोर्थ राइट पे वी है, एक दो तीन चार जे यहाँ पे भी आएगा, एक दो तीन चार जे यहीं पे ही आना है, ठीक है। तो जे के फोर्थ राइट पे कौन आ गया, वी आ गया, ठीक है। जे के फोर्थ राइट पे कौन आ गया, वी आ गया। इतनी इन्फॉर्मेशन हो चुकी है। अब एक बोल रहा था कि जे अपोजिट नहीं है एस के, तो जे तो अपोजिट आ गया वी के, तो एस के अपोजिट होगा नहीं, ठीक है। ये इन्फॉर्मेशन यूज़ हो चुकी है। अब क्या बचा, देखो अब बचा आई डायगनली अपोजिट है एस के, टी नेबर है आई है यू का और एल नेबर है कॉन्सोनेंट का, ठीक है। मतलब यहाँ पे आई और यू आना नहीं है, ठीक है, यहाँ पे आई और यू आना नहीं क्योंकि एल नेबर आएगा कॉन्सोनेंट का, ठीक है, यहाँ पे आएगा नहीं। आई और यू या तो यहाँ पे आ जाएंगे, आई और यू या तो यहाँ पे आ जाएंगे, आई और यू या तो यहाँ पे आ जाएंगे, ठीक है, हमें नहीं पता। अब बोल रहा है ये कि आई क्या है, डायगनली अपोजिट है एस के। अगर मैं आई यू यहाँ पे ले लूँ, आई को अगर यहाँ पे ले लूँ तो एस यहाँ पे आएगा क्या, नहीं, क्योंकि यहाँ पे तो कौन बैठा हुआ है, एल बैठा हुआ है, तो यहाँ पे आना नहीं है, ठीक है। यहाँ पे क्या होना सकता है, यहाँ पे आ सकता है सिर्फ यू, ठीक है, यहाँ पे सिर्फ यू आ सकता है, ठीक है। अब इसमें भी देखो और क्या बोल रहा है, एल नेबर है कौन सा, आई यू यहाँ पे नहीं आना, ठीक है। अब मुझे पता है कि देखो आई के लिए कौन सी प्लेस बची, आई के लिए सिर्फ एक ही प्लेस बची है, ठीक है। आई कहाँ है, डायगनली अपोजिट आना है एस के, मतलब आई और एस यहीं पे ही आएंगे, यहाँ पे और यहाँ पे, ठीक है। तो आई और एस यहाँ पे आ सकते हैं, मैं लिख लेती हूँ, ठीक है, आई और एस को।
आई और एस यहीं पे ही आएंगे, ठीक है। और यू का, यू का ये प्लेस फिक्स हो चुका है, ठीक है, क्योंकि यू इधर नहीं आना, यू इधर नहीं आना। यू को अगर मैं यहाँ पे ले लेती और तो आई और एस डायरेक्टली अपोजिट नहीं आते, तो हमने क्या किया, आई एस यहाँ पे ले लिया, यू यहाँ पे आ गया, ठीक है। ये भी इंफॉर्मेशन हमारी कंप्लीट हो गई। अब कौन सी इंफॉर्मेशन बची, देखो अब हमारा पर्सन कौन सा बचा, आई हो चुका है, जे हो चुका है, के हो चुका है, एल हो चुका है, एस हो चुका है, टी बचा है। देखो टी यहाँ पे ले लिया मैंने, टी यहाँ पे फिक्स हो चुका है, ठीक है। अब टी नेबर है आई का या तो यू का, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, अगर एस ले लूँ तो आई का नेबर आएगा क्या, नहीं, तो यहाँ पे कौन आ जाएगा, आई आ जाएगा, ठीक है। यहाँ पे कौन आ जाएगा, आई आ गया, तो यहाँ पे कौन आ गया, एस आ गया, ठीक है। तो ये फिक्स हो गया, ठीक है। हमारा क्या हुआ, ये वाला पूरा क्या हो गया हमारा फिक्स हो चुका है। समझ में आया कैसे आया? यू के लिए, यू के लिए हमारे पास सिर्फ एक ही प्लेस बची थी, ठीक है। यू के लिए हमारे पास एक ही प्लेस बची थी, तीन, तीन प्लेस निकली थी। देखो यू के लिए हमारे पास एक ये प्लेस निकली थी, एक ये यहाँ पे तो आना नहीं था क्योंकि एल नेबर नहीं है, ठीक है, तो ये प्लेस तो थी नहीं, तीन प्लेस थी, एक ये और एक ये। अगर मैं यू को यहाँ ले लेती तो आई एस के लिए जगह नहीं बचती, जबकि आई एस मुझे या तो ऐसे या तो ऐसे चाहिए था, तो यहाँ पे तो एल बैठा था तो आई एस यहाँ पे आ नहीं सकता था, तो आई एस के लिए एक ही प्लेस बची थी, ये दोनों, ठीक है। तो हमने क्या किया था वहाँ पे उसको अरेंज कर लिया था, ठीक है। तो उम्मीद करती हूँ कि ये वाला क्वेश्चन आप लोग को समझ आ चुका होगा, ठीक है। अब चलते हैं हम अपने दूसरे क्वेश्चन की तरफ। तो दूसरा क्वेश्चन ये रहा हिंदी पे, ठीक है, ये रहा हिंदी पे। आप इसका स्क्रीनशॉट लेके रख लीजिए। अब चलते हैं हम अपने इंग्लिश वाले क्वेश्चन की तरफ। तो इंग्लिश पे ये रहा। अब ये क्वेश्चन क्या बोल रहा है, eight persons A B C D E F G H, ठीक है, आठ व्यक्ति are sitting in a rectangular table. ये कहाँ बैठे हुए हैं, ये बैठे हुए एक rectangular टेबल में, ठीक है। और क्या बोल रहा है आगे, in which some are facing inside and some are facing outside. उनमें से कुछ व्यक्ति जो है वो केंद्र के अंदर की ओर देख रहे हैं और कुछ व्यक्ति केंद्र के बाहर की ओर देख रहे हैं। हमें नहीं पता कि कितने व्यक्ति इनसाइड है और कितने व्यक्ति आउटसाइड हैं, ठीक है, और कौन-कौन है, ठीक है। अब पढ़ते हैं हम आगे क्या बोल रहा है, and three person are sitting in each longer side. अब बोल रहा है कि प्रत्येक बड़ी वाली जो साइड है उस पर तीन तीन व्यक्ति बैठे हुए हैं, ठीक है, और दो व्यक्ति कहाँ जाएंगे फिर छोटी वाली साइड में, ठीक है। लॉन्गर साइड पे तीन व्यक्ति हैं तो स्मॉलर पे कितने आ गए, एक एक भी इंसान आ गए, ठीक है। अब क्या बोल रहा है, D sits third right of G. अब मैं इन्फॉर्मेशन को नोट कर लेती हूँ। डी कहाँ बैठा हुआ है, थर्ड राइट पे है जी के, ठीक है। और क्या बोल रहा है, and third left of F. अब डी है, जी है और एफ से रिलेटेड इंफॉर्मेशन है, तो ये इंफॉर्मेशन किसके लिए यूज़ हुई है, ये वाली जो लेफ्ट ऑफ एफ लिखा हुआ है वो किसके लिए यूज़ हो जाएगी, डी के लिए। क्यों, क्योंकि यहाँ पे लिखा हुआ है एंड, ठीक है, एंड लिखा हुआ है, तो ये इन्फॉर्मेशन किसके लिए यूज़ हो गई, सबसे पहले वाले के लिए, मतलब डी के लिए। डी थर्ड राइट है जी के और डी क्या है, थर्ड लेफ्ट है एफ के, ठीक है। अब क्या बोल रहा है आगे, F and E are facing inside. अब मुझे पता चल गया इनसाइड एफ देख रहा है और ई देख रहा है, ठीक है। और क्या बोल रहा है आगे, A sits diagonally opposite to H. A क्या है, डायगनली अपोजिट है, डी लिख लिया मैंने किसके, एच के, ठीक है। अब क्या बोल रहा है आगे की information, who sits third left of C. A है, एच है, फिर हु यूज़ हो गया, किसके लिए यूज़ हो गया आगे वाली इन्फॉर्मेशन, एच के लिए, ठीक है। एंड रहता तो ए के लिए यूज़ हो जाती, क्योंकि यहाँ पे हु दिया हुआ है तो किसके लिए यूज़ हुई है, एच के लिए, ठीक है। एच थर्ड लेफ्ट है सी के, ठीक है। हमने लिख लिया एच क्या है, थर्ड लेफ्ट है सी के। अब क्या बोल रहे हैं आगे की इन्फॉर्मेशन और, D is facing opposite direction of B and G. देखो डी क्या है, बी और जी के अपोजिट डायरेक्शन देख रहा है, मतलब बी और जी अगर इनसाइड देखेंगे तो डी कहाँ देखेगा, आउटसाइड, ठीक है। और बी और जी अगर आउटसाइड देखेंगे तो डी कहाँ देखेगा, इनसाइड, ठीक है। इससे ये पता चला मतलब बी और जी सेम डायरेक्शन है और बी और जी के अपोजिट डायरेक्शन पे कौन है, डी, ठीक है। तो हम लिख लेते हैं डी जो है अपोजिट लिख लेते हैं डायरेक्शन पे किसकी, बी और जी के, ठीक है। मैंने ओ डबल पी लिख लिया जिसका मतलब अपोजिट समझ लिया मैंने, ठीक है। और ये क्या है, अपोजिट डायरेक्शन है, ठीक है। अब क्या बोल रहा है आगे, इतनी इन्फॉर्मेशन हो गई हमारी। अब क्या बोल रहा है, C is neighbour of D, ठीक है। सी किसका नेबर है, डी का, तो हम यहाँ पे लिख लेते हैं सी क्या है, नेबर है डी का। और क्या बोल रहा है आगे, सिटिंग एट स्मॉलर साइड। देखो अब सी दिया है, डी दिया, उसके बाद कॉमा करके कुछ इन्फॉर्मेशन, तो ये इन्फॉर्मेशन किसके लिए यूज़ हो गई, सी के लिए, ठीक है। तो सी कहाँ बैठा हुआ है, स्मॉलर साइड पे, तो हम लिख लिए सी स्मॉलर साइड पे। हमें नहीं पता अभी ये कि इन साइड देख रहा है कि आउट साइड पर, इतना पता है कि ये कहाँ बैठा हुआ है, स्मॉलर साइड पे, ठीक है। अब क्या बोल रहा है आगे information, F sits third right of A. तो अब हम क्या करेंगे, इसे लिख लेंगे, एफ कहाँ है, थर्ड राइट पे है, किसके, ए के, ठीक है। अब क्या बोल रहा है और आगे, F sits third right of A and neighbour of B. देखो अब एफ है, ए है, उसके बाद जो इन्फॉर्मेशन दी हुई है कॉमा करके एंड करके लिखा हुआ है, एंड करके, तो ये इन्फॉर्मेशन किसके लिए यूज़ हो गई, एफ के लिए, ठीक है। तो क्या बोल रहा है, एफ नेबर है किसका, बी का, तो हम लिख लेते हैं एफ क्या है, नेबर है बी का, ठीक है। और क्या बोल रहा है आगे, एच इज़ फेसिंग आउटसाइड। अब मुझे पता चल गया एच कहाँ देख रहा है, आउटसाइड, मैंने लिख लिया आउटसाइड पे कौन है, एच है, ठीक है। और क्या बोल रहा है, C is facing opposite direction of F. देखो अब सी क्या है, अपोजिट डायरेक्शन पे एफ के, और मुझे पता है एफ इन साइड पे है, तो सी कहाँ हो जाएगा, आउटसाइड पे, ठीक है। सी कहाँ हो गया, आउटसाइड पे। हमने सी को फिक्स कर लिया किस तरफ, आउटसाइड पे, ठीक है।
अब मुझे पता है कि सी स्मॉलर सेट पे और सी का फेस भी पता है। अब मैं क्या देखूँगी, सी से रिलेटेड कोई इन्फॉर्मेशन, ठीक है। तो सी से रिलेटेड कौन सी इन्फॉर्मेशन है, एक तो है मेरे पास सी नेबर है डी का और दूसरा सी के थर्ड लेफ्ट पे एच है। तो मैं कौन सी वाली इन्फॉर्मेशन का पहले यूज़ करूँगी, ये वाली का, ठीक है। क्या बोल रहा है, सी के थर्ड लेफ्ट पे एच है, तो ये सी का क्या हो जाएगा, लेफ्ट साइड, ये हो जाएगा राइट साइड। तो लेफ्ट जाना है हमें, तो हम इस तरफ जाएंगे और क्या कौन से लेफ्ट पे जाएंगे, थर्ड लेफ्ट पे, पहला, दूसरा, तीसरे लेफ्ट पे कौन आ गया, एच, ठीक है। हमने लिख लिया एच। सी के थर्ड लेफ्ट पे हमने एच ले लिया, वो भी तीसरे थर्ड लेफ्ट पे, ठीक है। ये इन्फॉर्मेशन का यूज़ हमने कर लिया है। अब क्या बोल रहा है, देखो अब सी पता है, एच पता है, अब सी नेबर है डी का। अब मैं बता सकती हूँ क्या डी यहाँ पे आएगा कि यहाँ पे नहीं, तो अभी हम इसको स्किप कर देंगे ये वाली इन्फॉर्मेशन को, ठीक है। इस इन्फॉर्मेशन को अभी हम स्किप कर देंगे। और क्या बोल रहा है, देखो अब एच, एच से रिलेटेड एच डायगनली अपोजिट है किसके, ए के, तो अब एच यहाँ पे है तो इसका डायगनली अपोजिट ये वाला आ जाएगा, तो यहाँ पे कौन आ गया, ए आ गया, ठीक है। तो हमने लिख लिया ए। अभी मुझे फेस नहीं पता है एच और ए का, ठीक है, बस इतना पता था तो मैंने ये लिख लिया। अब बोल रहा है ए, देखो एच, एच का फेस कहाँ पता है, देखो एच का फेस यहाँ पे दिया हुआ है, आउटसाइड पे एच है, मतलब एच का फेस पता चल गया आउटसाइड, ठीक है। ये वाली इन्फॉर्मेशन का यूज़ कर चुके हैं हम, ठीक है, ये वाली इन्फॉर्मेशन का कर चुके हैं, ये वाली इन्फॉर्मेशन का कर चुके हैं यूज़, ठीक है। अब बोल रहा है एच ए और सी से रिलेटेड कोई इन्फॉर्मेशन, नेबर डी को तो अभी हम यूज़ नहीं, हाँ देखो अब नेबर डी को तो हम यूज़ कर सकते हैं यहाँ पे तो, क्योंकि सी का एक नेबर तो ए आ गया, तो दूसरा नेबर कौन आएगा, डेफिनेटली डी आएगा, तो डी भी हमारा फिक्स हो गया, ठीक है। एच ए के डायरेक्टली अपोजिट था तो हमने ऐसे लिख लिया, फिर सी नेबर है डी का, ये हमारा फिक्स हो गया, ठीक है। तो अब हम क्या करते हैं, इस इंफॉर्मेशन को भी हटा देते हैं। अब बोल रहा है ए के थर्ड राइट पे कौन है, एफ है, ए इस साइड पे है, ए का थर्ड राइट या तो एफ यहाँ पे आ जाएगा या तो एफ यहाँ पे आ जाएगा, हमें नहीं पता कहाँ पे आएगा, ठीक है। ये फिक्स वाले को मैंने सर्कल से कर दिया, ठीक है। एफ के थर्ड राइट, ए के थर्ड राइट पे एफ है, मतलब एक दो तीन, या तो एफ यहाँ पे, एक दो तीन, या तो एफ यहाँ पे, ठीक है, ये हो गया। अब बोल रहा है देखो एफ नेबर है बी का, ठीक है, एफ किसका नेबर है, एफ नेबर है बी का। अगर मैं एफ यहाँ पे फिक्स कर दूंगी तो नेबर आएगा क्या बी का, नहीं, तो एफ कहाँ पे फिक्स हो जाएगा, एफ फिक्स हो गया यहाँ पे, एफ नेबर है बी का, ठीक है। ये वाली भी इंफॉर्मेशन हमारी यूज़ हो गई। अब क्या बोल रहा है देखो अब इतना तो फिक्स हो चुका है और एफ का फेस मुझे पता हुआ है कहाँ पे, इन साइड पे एफ का फेस है, तो मैंने लिख लिया एफ का फेस सेंटर की तरफ, ठीक है, ये हो गया। अब बोल रहा है एफ के थर्ड लेफ्ट पे डी है, तो थर्ड लेफ्ट पे तो डी आ ही गया, एक दो और ये तीन, एफ के थर्ड लेफ्ट पे तो डी ऑलरेडी आ गया, ठीक है। तो ये वाली भी इंफॉर्मेशन हो गई। अब बोल रहा है जी के थर्ड राइट पे डी है, देखो अब थर्ड पे तो एफ है इस साइड पे, तो एक, ये एक, ये दो और ये थर्ड राइट पे कौन आ गया, जी।
जी आ गया, जी के थर्ड राइट पे बोल रहा है तो जी का फेस कहाँ पे आ गया, ये तो पता है कि जी से तीसरे पे डी होगा और डी से तीसरे पे जी होगा, ठीक है, इससे ये पता चल गया। अब मुझे बोल रहा है कि जे जी के थर्ड राइट पे है, मतलब जी का फेस कहाँ हो जाएगा, अगर मैं बाहर की तरफ फेस लूँ जी का तो ये उसका क्या हो जाएगा, लेफ्ट साइड, ठीक है, तो मुझे इसका फेस कहाँ लेना होगा, अंदर की ओर, ठीक है। अगर मैं अंदर की ओर फेस ले लूँगी तो जी का ये पहला राइट, ये दूसरा राइट, ये तीसरे राइट पे कौन आ गया, डी आ गया, ठीक है। इतना समझ में आया कि यहाँ क्यों आया, क्योंकि इस साइड पे कौन था, एक दो तीन, तीसरे पे एफ बैठा था, तो एक ही जगह खाली थी जी के लिए, वो भी हमने उसको क्या किया, अरेंज कर दिया, ठीक है। ये वाली भी इंफॉर्मेशन क्या हो गई, यूज़ हो गई, ठीक है। अब देखो अब कौन बचा है, बी और जी, ठीक है, बी और जी। एक इन्फॉर्मेशन यहाँ पे लिखी हुई थी, एफ नेबर था बी का, ठीक है, एफ नेबर था बी का, क्या लिखा होता है, F sits third right of A, आप क्वेश्चन पे देख सकते हैं, neighbour of B, F neighbour था किसका, बी का, तो हमने लिख लिया बी को यहाँ पे, क्योंकि एक नेबर तो एच आ गया तो दूसरा नेबर कौन आ गया, बी आ गया, ठीक है, बी यहाँ पे आ गया। अब बचा कौन, ई, ठीक है, तो ई कहाँ पे आ जाएगा, यहाँ पे ई आ गया यहाँ पे, और इससे मुझे ई का फेस कहाँ दिया हुआ है, इन साइड, मैंने लिख लिया इन साइड, ठीक है, ई का फेस कहाँ दिया हुआ है, इन साइड। अब एक ही इंफॉर्मेशन बची, वो भी डी अपोजिट है डायरेक्शन पे है बी और जी के। अब जी अंदर देख रहा है तो बी भी कहाँ देखेगा, अंदर देखेगा, ठीक है, जी अंदर देख रहा है तो बी भी कहाँ देखेगा, अंदर देखेगा। और देखो डी अपोजिट डायरेक्शन पे है बी और जी के, जी का फेस मुझे पता है इन साइड, तो डी का फेस किधर हो जाएगा, Outside, outside, ठीक है। और बी और जी के अपोजिट है, मतलब ये दोनों तो सेम डायरेक्शन था, इसलिए बी का भी फेस इन साइड, ठीक है। तो इस इंफॉर्मेशन से आप देख सकते हैं कि हमने क्या किया, एक एक इन्फॉर्मेशन का यूज़ करके हमने क्या किया, पूरा क्वेश्चन को सॉल्व कर लिया, ठीक है। और ये हमारा अरेंजमेंट हो गया क्वेश्चन का, ठीक है, ये हमारा अरेंजमेंट हो गया क्वेश्चन का। तो आप देख सकते हैं कि कितनी ईजिली हमने इसको सॉल्व कर लिया। आप लोग को इस टाइप के क्वेश्चन में बस क्या ध्यान रखना है कि लॉन्गर साइड पे बैठा है कि स्मॉलर साइड पे बैठा है, ठीक है। और जब हमें फेस नहीं पता होता तो सिर्फ एक बंदे का फेस हमें पता चल जाना चाहिए कि वो आउटसाइड है कि इनसाइड है, ठीक है। और अगर वो भी ना पता चले, मान लो यहाँ पे सी का फेस नहीं दिया होता तो हम क्या करते, एक बार सी का फेस आउटसाइड ले लेते, फिर एक बार सी का फेस इनसाइड ले लेते, ठीक है। दो डायग्राम बना के चलते। वैसे ये क्वेश्चन थोड़ा सा हाई लेवल का था तो इसमें क्या करेगा, आपको इस टाइप का नहीं देगा, ठीक है, इसी लेवल का आएगा और बिल्कुल आप इजीली इसको एग्ज़ाम में सॉल्व कर पाएंगे, ठीक है। आज हम अपने सेशन को यहाँ पे एंड अप करते हैं। अब हमारा क्या होगा, देखो अब हमने क्या किया, rectangular का ये वाला कंप्लीट हो गया हमारा rectangular, ठीक है। क्या क्या कर दिया हमने, इन साइड देख लिया, आउटसाइड देख लिया और इन साइड और आउटसाइड का मिक्सचर देख लिया, ठीक है। अभी तक हम क्या पढ़ चुके हैं, सर्कल, स्क्वायर, ट्रायंगल और rectangle. अब हम अगला क्या पढ़ेंगे, रो वाले, ठीक है, सिंगल रो वाले आज हम क्वेश्चन अगली बार हर क्लास में हम ये क्वेश्चन कंप्लीट करेंगे अपना, ठीक है, सिंगल रो और डबल रो, ठीक है। तो एक एक करके इसका भी हम रो वाले भी क्वेश्चन हम कंप्लीट करेंगे, ठीक है। पंक्ति वाले क्वेश्चन पढ़ेंगे हम कि एक ही पंक्ति है और दो पंक्ति है ऐसे वाले, ठीक है। तो आज का सेशन हम यहाँ पे एंड अप करते हैं और उम्मीद करती हूँ कि ये सेशन आपको पसंद आया होगा। अगर आप लोगों के लिए वीडियो हेल्पफुल है तो प्लीज़ इसे मैक्सिमम शेयर कीजिएगा और जितना हो सके उतने लोगों को जोड़ने की कोशिश कीजिएगा। तो चलिए सेशन को एंड अप करते हैं, कल फिर मुलाकात होगी एक नए कॉन्सेप्ट के साथ। Till then keep learning, keep practicing. Thank you and bye bye.